Hello everyone, welcome back to my channel. तो देखिए मेरे पास एक ही प्लाजो पड़ा हुआ था, तो मैंने सोचा इसका कुछ बना लिया जाए क्योंकि ये फटा हुआ था थोड़ा सा और ये बिल्कुल वेस्ट पड़ा हुआ था, आ भी नहीं रहा था मेरे नीचे से जो हिस्सा था म्याने वाला वहाँ से थोड़ा सा ये छोटा हो रहा था। तो मैंने सबसे पहले इसकी इलास्टिक वाले हिस्से को ऊपर से निकाला, उधेड़ लिया अच्छी तरीके से। इसकी जो टोटल लंबाई है वो बयालीस इंच की है और आगे पीछे वाले हिस्से को दोनों को मैंने अलग अलग कर लिया। और इसकी जो देखिए चेस्ट वाला हिस्सा वो मैं दस इंच का नाप रही हूँ, यहाँ से दस इंच का मैं निशान लगा रही हूँ। टोटल लंबाई तो हमारी इसकी बयालीस इंच की है, आपको जितनी लंबी रखनी है उतनी लंबी आप रख सकते हो। दो इंच मैंने मार्जिन के लिए निशान लगाया, इस तरीके से सीधा निशान लगाते हुए इसको सीधा कर दिया। अब यहाँ से मैं छः इंच का निशान लगाऊंगी ऊपर शोल्डर का। तो ये देखिए मैंने शोल्डर का छः इंच का निशान लगाया, यहाँ से मैंने ये सात इंच का निशान लगाया आर्म होल वाला और ये इस तरीके से सीधा ड्रॉ कर दिया। अब यहाँ से मैं गले का निशान लगाऊंगी शोल्डर का। यहाँ से जो गला है वो मैंने ढाई इंच का निशान लगाया और इसको गले को मैंने करीब साढ़े छः इंच का रखा है, आप अपने अकॉर्डिंग रख लेना। यहाँ से मैं देखिए सात साढ़े सात इंच का एक निशान लगाऊंगी कमर वाला और एक और निशान आपको लगाना है। आपको जो कमर है हमारी उसका आपको चौथा हिस्सा लगाना है। आठ इंच का मैंने कमर का चौथा हिस्सा का निशान लगा दिया और यहाँ से आपको फिर से कमर का जो हिप है आपकी उसका निशान लगा देना है। तो हिप्स मेरे हिप्स का निशान लगा दिया है मैंने साढ़े दस इंच का। इस तरीके से आपको ये कमर का और चेस्ट का इस तरीके से निशान आपको लगा देने हैं। मार्जिन रखते हुए सीधा निशान लगा दिया है और मैंने दो इंच करीब का इसकी जो लंबाई है उतनी ही मैं रखने वाली हूँ। इसी तरीके से आपको दूसरे वाले हिस्से को भी कट कर देना है। तो देखिए इसका जो गला है वो मैंने साढ़े छः इंच का रखा है, इसी के बराबर का मैंने पीछे वाला भी कर दिया है। तो ये मैंने आर्मोल वगैरह सब कुछ इसमें कट कर लिया है, सेम तरीके से साइड से भी कट कर दिया और इसको नीचे से कट नहीं कर रही हूँ, ये नीचे से फ्रॉक सूट जैसा हो जाएगा क्योंकि जो नीचे से पजामी थी वो जैसे सरारा होता है ना उस तरीके का था। अब चलिए इसकी हम सिलाई कर लेते हैं। अब देखिए सिलाई करने से पहले आगे वाला हिस्से को हमने इसमें कट नहीं लगाया है। आगे वाले हिस्से में मैं कट लगा लेती हूँ। कुर्ती के जो आर्म होल होता है वहाँ पे हमें आधा इंच का कट लगाना होता है पीछे के अकॉर्डिंग। अब इसके सबसे पहले हम शोल्डरों को जॉइंट कर लेंगे।
तो देखिए यहाँ से मैंने शोल्डर पर दोनों साइड में सिलाई लगा दी है। अब इसके हम गले को रेडी करेंगे। गले के लिए मैं पाइपिंग इसमें से कट कर लूँगी। तो पहले पाइपिंग के लिए देखिए यहाँ से मैंने इसमें से कपड़ा कट करूँगी। तो आपको उरेबी कपड़ा कट कर लेना है। तो इस तरीके से मैंने ये उरेबी कपड़ा कट कर लिया है। इस पट्टी को मैं जॉइंट कर लूँगी। जॉइंट करने के बाद में इस पट्टी को हम अपने जो सूट का गला है उस पर लगाएंगे। तो यहाँ से देखिए मैं गले पे पट्टी को रखूँगी और पीछे की साइड से इसको लगाना स्टार्ट कर रही हूँ, उल्टी साइड से मतलब। तो इस तरीके से पूरे गले पर हमें इस पट्टी को लगा देना है। हल्का सा खींचते हुए लगाना है ताकि फिनिशिंग अच्छी आ जाए, नहीं तो झोल सी रह जाएगी गले पर। तो इस तरीके से हमने पूरे में पाइपिंग लगा दी है। अब इसे हम फोल्ड करते हुए पीछे की साइड में, मतलब कि आगे की साइड में, सीधी साइड में इसको फोल्ड करते हुए हम एक और सिलाई ऊपर से लगा देंगे। यहाँ से हम थोड़ा सा इसमें लुक देंगे। तो यहाँ पे देखिए मैं लेस लगा रही हूँ, जो मैंने पाइपिंग लगाई है गले पर उसी के कलर की मैं लेस लगा रही हूँ, क्योंकि इसमें जो पट्टी है नीचे की साइड में वो ब्लू कलर की है, तो उसी से मैच करते हुए मैंने ये लेस वगैरह का यूज किया है। ये साड़ी की पुरानी लेस है मेरी, तो आपके पास भी कोई भी साड़ी की पुरानी लेस पड़ी हो तो आप भी लगा सकते हो। और जितने नीचाई पे आपको लगाना है उतने नीचाई पर आपको ये लेस को लगा देना है। तो देखिए इस तरीके से एक साइड में मैंने लगा दी सिलाई और इस तरीके से दूसरी साइड में भी सिलाई लगा देनी है। तो ये देखिए हमने एक लेस को लगा दिया। इस, अब इसी तरीके से आपको दूसरी साइड में भी, अगर आपकी पतली लेस है तो दोनों साइड में इस तरीके से लेस लगा देनी है, नहीं तो अगर आपकी लेस जो चौड़ी है तो आप एक सिंगल ही लगा सकते हो। तो ये मैंने बीच सेंटर में लेस को लगा दिया है। अब इसको हम देखिए ऊपर से जो पाइपिंग हमने लगाई हुई है ऊपर से इसे फोल्ड करते हुए सेट कर देंगे ताकि जो हमारी लेस है वो भी दब जाए साथ में। तो इसीलिए मैंने पहले लेस को अटैच कर दिया था। अब देखिए जो हमारा इसमें जॉइंट है वहाँ से इस तरीके से आपको फोल्ड करना है, एक बार फिर दो बार फोल्ड करते हुए और इसमें पाइपिंग बनाते हुए आपको चौड़ी वाली अच्छे से फिनिशिंग के साथ और पूरे में सिलाई लगा देनी है। और बहुत ही प्यारा सा आइडिया है और कुर्ती भी हमारी बहुत ही प्यारी सी बनेगी इसमें से। तो देखिए इस तरीके से फोल्ड करते जाना है और पूरे गले पर आपको सिलाई लगा देनी है।
तो ये देखिए मैंने पूरे गले को बना दिया है। आगे बहुत ही प्यारा सा लुक आ गया है इस लेस से ही। तो देखिए मैंने एक एक सिलाई और लगा दी है पाइपिंग पे से। अब मैंने और ब्लू कलर का जो कपड़ा है वो ले लिया है, क्योंकि इसमें हमें बाजू भी लगानी है, क्योंकि बाजू के लिए बिल्कुल भी कपड़ा तो रहा नहीं है इसमें। तो इसी में से ब्लू कलर वाले में से ही मैं बाजू कट कर रही हूँ। बाजू मैंने तीन इंच चौड़ी ली है इस तरीके से। तो अगर आप लंबी लगाना चाहते हो तो बड़ी भी लगा सकते हो अपने अकॉर्डिंग, मैं तो छोटी सी लगा रही हूँ। यहाँ से मैंने दो इंच का निशान लगाया, ये शेप दे दी है। शेप देने के बाद में इसको हम पहले सीधा कट कर देते हैं यहाँ से, और पीछे की साइड से जो हमारी बाजू का निशान है उसको हम कट कर देते हैं। कट करने के बाद में अब हम यहाँ पर देखिए बीच सेंटर में कट लगा देते हैं ताकि पता चल सके कहाँ से हमारा बीच सेंटर है स्लीव का। अब इसमें हमें एक काम और करना है, स्लीव पे लेस को अटैच कर देना है। तो देखिए दोनों स्लीव पे मैंने लेस को लगा दिया है, आपको दिख रही होंगी कितना प्यारा सा लुक आ गया है। अब इसकी जो चौड़ाई है वो है 19 इंच की, आपको बता देती हूँ ताकि कोई डाउट ना रहे। अब इसको आपको आगे की साइड से जो हमारा आगे सोल आर्म होल होता है वहाँ से आपको आधा आधा इंच का दोनों स्लीव में कट लगा देना है, नहीं तो यहाँ पे झोल आ जाती है अगर आप कट नहीं लगाते हो तो। तो हमें बाजू में भी कट लगाना होता है और जो हमारी कुर्ती ब्लाउज वगैरह होता है उसमें भी कट लगाना होता है, दोनों ही हिस्सों में हमें कट लगाना होता है ये आधा इंच का। अब चलिए बीच सेंटर से इसको मिलाते हुए, सेंटर से सेंटर मिलाते हुए, तो बीच सेंटर में हमने जो कट लगाया था उसको ही मिलाएंगे पहले बीच सेंटर से, और इसमें पहले इधर साइड में इसको सिलाई लगा देंगे, फिर इसी तरीके से आपको दूसरी साइड में भी इसको सिल देना है स्लीव को। तो ये हमारी इस तरीके से स्लीव लग के रेडी हो जाएंगी और सेम तरीके से आपको दूसरी वाली स्लीव को भी अटैच कर देना है फिर। तो ये देखिए हमने इस तरीके से स्लीव लगा दी है, एक सिलाई और लगा दी है मैंने इस तरीके से ऊपर से, तो आपको दिख रही होगी ये सिलाई शायद। तो इस तरीके से सिलाई लगाने के बाद में हमारी बाजू भी हो चुकी है, गला भी हो चुका है। अब देखिए मैंने दूसरी वाली स्लीव को भी लगा दिया, ऊपर से एक सिलाई और लगा रही हूँ इसमें इस तरीके से। मैंने दूसरी वाली स्लीव में भी लगाया हुआ था जो ऊपर से सिलाई लगा रही हूँ ये वाली सिलाई। अब इसमें हम फिटिंग वाला निशान लगा लेते हैं। जितनी भी आपकी फिटिंग है आप अपने अकॉर्डिंग निशान लगा लेना। तो मैं अपने अकॉर्डिंग निशान लगा ले रही हूँ। तो बाजू पे मैंने ये सात इंच का निशान लगाया है और जो भी थोड़ा बहुत अगर लूज होगी तो मैं बाद में इसको कर दूँगी।
तो ये देखिए इस तरीके से मैंने एक साइड में निशान लगाया, सेम तरीके से मैं दूसरी साइड में भी निशान लगाऊँगी। तो ये मैं अंदाजे से ही वैसे ही लगा रही हूँ क्योंकि मुझे पता है कि मैंने कितना एक्स्ट्रा छोड़ा है, तो मुझे फिटिंग में निशान लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। वैसे ही मैं अंदाजे से ही निशान लगा देती हूँ। बस मैं बाजू को नापती हूँ, बाकी का निशान जो सिलाई होती है वो मैं वैसे ही लगा देती हूँ, क्योंकि हम जो एक्स्ट्रा लेते हैं हमें पता हो, जो सिलाई करता है उसको पता रहता है कि इतनी हमने एक्स्ट्रा लिया है तो इतना ही हम छोड़ देते हैं उसी के अकॉर्डिंग। और अगर बाद में थोड़ा बहुत कम या ज़्यादा दिखता है तो बाद में हम एडजस्ट कर लेते हैं। तो गाइज़ कैसा लगा आप लोग को हमारा ये आइडिया कमेंट करके ज़रूर बताना। दोनों तरफ मैंने फिटिंग लगा दी है, देखिए कितना प्यारा सा लुक आया है। ये हमारी प्यारी सी कुर्ती बनके रेडी हो चुकी है। तो गाइज़ आप भी इसी तरीके से अपनी पजामी का यूज करके कुर्ती बना सकते हो और बहुत सारे आइडिया मैं शेयर करती रहती हूँ अपने इसी चैनल पे। और मेरा एक और चैनल है सिलाई से रिलेटेड ही, RubiAgrawal नाम है उस चैनल का। और अगर आपने मेरे रेसिपी चैनल को भी सब्सक्राइब नहीं किया हो तो उसका भी लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और मैं उसका, उस पर जब भी वीडियो डालती हूँ तो इस चैनल पर भी उसका लिंक शेयर करती हूँ, तो प्लीज़ आप उस चैनल को भी सब्सक्राइब करना और उस चैनल को भी थोड़ा सा सपोर्ट दिखाइए जैसे आप लोग मेरे इस चैनल पर दिखा रहे हो। तो गाइज़ आज के लिए बस इतना ही, बाय बाय।